पिछले 24 गंटों में आपने ये तस्वीरें कई बार देखी होंगी इन तस्वीरों में आपने देखा होगा कि कैसे घायलों को अस्पतार ले जाया जा रहा है आपने देखा होगा कि घटना स्थल पर कैसे प्रशासुनिक अधिकारियों और आम नागरिकों का ताता लगा हुआ है उत्तर प्रदेश के गोंडा जिरे में कुछ गंटों पहले भारी चीख पुकार मची थी चारों ओर हाहा कार मचा हुआ था रेस्क्यू उपरेशन चल रहा था रेलवे के अधिकारी घटना स्थल का मुआइना कर रहे थे अधिकारियों समेत उत्तर प्रदेश और केंडर सरकार के मंतरी घटना का अपडेट ले रहे थे और घटना के बारे में बता रहे थे वो लोग जिन्होंने इस हाथसे को बेहत करीब से देखा जो लोग ट्रेन में थे और हाथसे का शिकार हो गए थे अस्पताल में गायला वस्ता में वो लोग भी अपनी आखों देखी बया कर रहे थे यानि कुल मिलाकर हाथसे में जो कुछ भी हुआ वो सब आपने अब तक देख लिया होगा लेकिन अब ये तस्वीर देखिए इन तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि railway track को ठीक किया जा रहा है साथ ही कुछ लोग मालगारी के उपर चड़े हैं और ठीक हुए track के उपर मालगारी को गुजारने की तयारी कर रहे हैं और थोड़ी ही देर बाद ठीक हो चुके railway track पर मालगारी भी गुजरने लगती है रेलवे कर्मियों और अनिप्रशासनी कदिकारियों के लिए ये राहत की खबर है इस मामले में पास के गाउं के रहने वाले कुछ लोगों ने भी गटनास्थल का सुरतेहाल बताया आपको बता दें कि गटनास्थल से गायलों को अस्पताल पहुचाने में इस्थानिय लोगों ने भी मदद की मतलब जिम्मेदारी के साथ किये और हमारा भगवान से ही निवेदान है कि मतलब ये जल्दी घायल हुए है उनको जल्दी ठेक हो जाएं बस और कुछ नहीं कुल मिलाकर इस्तिती सामाने हो रही है मालगारी के चलने से पहले जेसीबी और हेवी मशीनों के जरिये ट्रेन की बिखरी बोग्यों को ले जाया गया हालनकि रेल्वे सूतरों का कहना था कि ट्रेक को ठीक होने में 2-3 दिन लग सकते हैं लेकिन ज्यादा करमचारियों के काम करने से ट्रेक जल्दी ही बन कर ठीक हो गया गटना के कारण को भी स्पष्ट करते हुए गौंडा के स्सपी विनीत जैसवाल ने भी इसे एक हाथसा ही करार दिया मामले में जो भी अपडेट होगा वो अपडेट हम आपको देता रहेंगे तब तक के लिए आप बने रहें हमारे साथ देख रहें लाइव इंदोस्तान